हलो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी खुद की एक ग्राफिक्स विबसाइट बना सकते हो और उससे लाखो रुपे हर महीने अन कर सकते हो गर बैटे पार्ट टाइम में पैसा कमाने का ये एक वन आप देश्ट मैथड है अब देखिया आप सब के मन में सवाल ये आ रहा होगा कि चलिए ग्राफिक्स विबसाइट हम बना लेंगे लेकिन उस पर डालने के लिए ग्राफिक्स हमारे पास कहां से आएंगे तो दोस्तो इसके लिए भी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है इस विडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा विबसाइट का जिस विबसाइट का नाम है talentwisefree.blogspot.com इस विबसाइट के उपर आपको जो है free के अंदर ग्राफिक्स मिल जाएंगे यहाँ पे एक ग्राफिक्स का particular segment मैंने बनाया हुआ है अब तब कई categories के अलगलग ग्राफिक्स मैं यहाँ पे upload कर चुका हूँ और आगे आने वाले समय में भी यहाँ पे regular basis पे आपको ग्राफिक्स मिलने वाले है विडियो को complete देखेगा ताकि आपको पूरी process समझवे आपाए कि कैसे आप इन ग्राफिक्स को यहाँ से उठा के अपनी website के उपर डाल सकते हो लाइक यह जो आप देख पा रहे हो लोगों यह भी एक graphics ही है Halloween के graphics अगर अपन यहाँ पे देखे Halloween category के तो यहाँ पे देखे सबसे पहले तो आपको बता दूँ जब आप इस link पे आओगे तो यह interface आपको सूगा अब देखे पहला option आपके पास यह है कि आप यहाँ पे इस list में जो man menu हैं यहाँ पे graphics segment पे क्लिक करिए या फिर आप यहाँ पे label में graphic segment पे क्लिक करिए या फिर यहाँ पे graphics manually type करके चर्श करिए सो छलिए हम आते हैं graphic segment के अंदर और भी अलग-लग segment यहाँ पे बनाए हुए like ppt template, excel template, ebook, tool script सो आप इन सभी पे भी focus कर सकते हैं यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपको जो एक graphics की जानकरी दूँगा तो यहाँ पे दीखे emoji graphics, devotional graphics, couple graphics, funny graphics, Halloween graphics इतने type के graphics मैंने यहाँ पे upload कर दिये अब दीखे इस एक-एक category के अंदर 50-50 graphics आपको देखने को भी लेगे हो सकता है उनसे भी जाना हो right so यहाँ पे यह categories भी day by day increase हो रही है साधी graphics भी increase हो रहे है तो दोस्तो content आपके पास free का बहुत बन चुका है अब अगर आप इन graphics को आगे sell कर पाते हैं बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छी कमाई कर सकते हैं और यह था आप अपनी website पे upload करके अपनी website से भी earning कर सकते हैं monetization on करवा के google adsense के थुरू so देखें यहाँ पे hollow in free graphics के उपर अपन यहाँ पे click करेंगे so जैसे हम click करेंगे यह देखें कुछ subscribe का interface आजाएगा आप देखें यहाँ पे hollow in graphics क्या होते हैं उनके बारे में चीजे जो है यहाँ पे English के अंदर मैंने बताई है उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करने पर वो सारे graphics यहाँ पे मिल जाएंगे देखें ध्यान से यहाँ पे आप यहाँ पे देख पा रहे हो यह सारे के सारे graphics आपके सामने available हैं जिनमें से आप किसी भी graphics पे click करके उसको download कर सकते हो like example perspective से मैं आपको गदाता हूँ कि आप जो है इस वाले graphics को download करना चाते है तो simply इस पे click करोगे click करोगे तो यह interface आपके सामने open होगा और यहाँ पे देखें यह download का बटन आपको show हो रहा है इस पे आपको click करना होगा तो जैसे ही आप इस पे click करोगे तो यह देखें आपका download होने लग चुका है graphics और यहाँ पे download यह हो रहा है इसी त सबी graphics को यहां से इक बार दाउनलोड कर लेना है. दाउनलोड करने के बाद इन सबी graphics को एक ही fill दे पोल्डर के अंदर डाल देना है. जितने भी यह है 50, 60, 70 जितने भी है इन सबी इन सबी पोल्डर के अंदर डाल देनाली आए. उसके बाद आगे का scenario जो है यह जो बाखी की category जह है like funny graphics, couple graphics, इनको भी download करके अपने अपने folder में add कर सकते हो, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको एक website को तयार करना है, सो website कैसे तयार करोगे, देखिए website तयार करने के लिए simply आपको Google के उपर आना है and blogger लिखके चर्श करना है, जब आप Google पे आके blogger लिखके चर्श करोगे, तो यह interface आपके सामने आएगा, जहाँ पर अगर आप simply एक tap करोगे, तो यह interface आपके सामने आ जाएगा, यहाँ पे देखे, create your blog का option आपको show हो रहा है and sign in का option आपको show हो रहा है, दोनों मैंसे किसी भी भी अगर आप click कर दोगे तो जो है, basically, आपके सामने आपके सारे Gmail account यहाँ पे show होंगे, तो सारे Gmail मैंसे, आप किसी भी एक Gmail को select कर लीजेगा, तो आपका blog का जो name है, आपको पूछा जाएगा, कि आप क्या name select करना चाहते हों, सो आप title डालिएगा और URL डालिएगा, blog बनके ready हो जाएगा, मैंने यहाँ पे अल्रेडी बना के रखा है, ताकि आपका time जो है, कम से कम लगे, उसके बाद आपको यहाँ पे pages बना लेने, like, term and condition, disclaimer, about us, contact us, उसके बाद को यहाँ आपको theme setup कर लीनी है, अच्छी सी theme यहाँ अपने ही साब से, setting segment में आके आपको यहाँ पे description में अपना description डाल देना है, website का blog language आपको English select कर लेनी है, normal वाली English, favicon आपको अपनी website के लिए add कर देना है, and उसके बाद आपको नीचे option मिलेगा, comment moderation का, इसको always पे set करके save कर दीजेगा, नीचे scroll करने पर आपको time zone का option मिलेग इसको Los Angeles से रहने दीजेगा, meta tag में आपको enable कर देना है, search description, and यहाँ पे आपको tag add कर देने, 150 character तक, and नीचे आपको crawler and indexing का option मिलेगा, इन दोनों को भी आप enable करके अपनी website को Google search console में add जरूर करे, यह आपके लिए बहुत ज़्यादा beneficial साबित हो सकता है, right, तो इतना करने के बाद आप अपनी website भे graphics upload कर सकते हो, और उसको monetize करवा सकते, so देखे आपको कैसे करना है, इस चीज को मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, so बहुत ही simple process है, आपको आना है, यहाँ पे new post के अंदर, अब देखे, new post पे हम click करेंगे, तो यह interface हमारे सामने आ जाएगा, य चीज को ध्यान रखें, अब आपको आना है Google Drive के अंदर, so दोस्तों Google Drive में आपको उन graphics को upload कर देना है, जिस साइप से Halloween Graphics जो है, 9 बच के 12 मिनट पे मैंने यहाँ पे upload की है, यहाँ पे upload करने के बाद बहुत ही simple process है, अब देखे, यहाँ पे upload करके आप उसको अपनी website पे कै कैसे ले जाओगे, यही सीज सबसे यूनिक है, कोई भी आपको यह concept नहीं बताने वाला है, पूरे YouTube पे आप चेक कर सकते हैं, तो यहाँ पे रीखे, यह folder आपको upload करना है, यह आपने upload कर दिया, देखे, upload करने के लिए यहाँ पे new page आना है, and upload folder पे यहाँ पे click करना है, तो आप directly folder को upload कर पाओगे, and यहाँ पे मालीजे, यह folder अमारा upload हो चुका है, इसके अंदर graphics है, वो सारे, right, तो simple है, कुछ जादा मैनत आपको करनी नहीं है, इन three dot पे click करके get link पे इस folder की link यहाँ पे आपको copy कर लेना है, so link मैंने यहाँ पे copy कर लिया है, इस link को लेके आना है iFramely.com के उपर, iFramely.com एक बहुत ही unique website है, यह आपके link को एक code में convert कर देगी, देखिए यहाँ पे आपको यह link paste करनी है, जो आपने google drive से copy की है, and उसके बाद refresh पे आपको click करना है, जैसे आप refresh पे click करेगे, तो आपका जो code बनेगा, इस file का वो आपके सामने आ जाएगा, अब देखिए यहाँ पे दो option है, एक list का, and एक grade का, तो आपको grade का select करना है, ताकि आपका interface जो है, इस type से so, अगर आप list select करेंगे, तो यह list by list, one by one करके जो है, graphics यहाँ पे so होंगे, कुछ इस type से, सो मैं यहाँ पे grade so करना चाहता हूँ, आप यहाँ पे height भी इनकी increase कर सकते हैं, यह totally आप पे depend करता है, कि आप जो है, इसको कितना रखते हो, इसके अलावा आपको यहाँ पे simply copy code पे click करना है, code को copy करके आप यहाँ से इसको हटा सकते हो, और यहाँ पे आप इस code को paste कर सकते हो, right, अब यहाँ पे मैं, जो है, basically name डाल देता हूँ, title डाल देता हूँ, so Halloween graphics यहाँ पे मैंने title डाल दिया है, so इस type से जो है, चीजे यहाँ पे आपको करनी है, basically, और बहुत ही अच्छा response आपको यहाँ पे मिल सकता है, so देखे ध्यान से, यह आपने यहाँ पे graphics label लगा दिया, जो आपका title है, उसको आपको जो है, यहाँ पे permalink के अंदर custom permalink में paste कर देना है, and उसके बाद नीचे church description में आपको यहाँ पे add कर देना है इसको, और इसको आप कर सकते publish, यहाँ पे confirm पे click करके आप इसको publish कर सकते हैं, so देखे आपके graphics यहाँ पे publish हो चुके है, और आपकी website के उपर यह आ चुके होगे, यह वो website जो हमने अभी बनाई है, जैसे हम click करेंगे, तो देखे यहाँ पे Halloween graphics करके, आमारे सामने यह जो है, interface आ रहा है, simply आपको इस पे click करना है, click करते ही आपके सामने आपके graphics ओपन हो जाएंगे, अब देखे देश दुनिया से लोग जो है, आपके website पे आएंगे, जिनको इन graphics की जरुरत रहेगी, और वो यहाँ से free में download कर पाएंगे, अब आप यह बताईए कि, ठीक है, ग्राफिक्स हमने upload कर दिये, लेकिन यहाँ पे traffic आएगा कैसे, वो directly ग्राफिक चर्ज करेंगे, हमारी website तो उन्हें मिलेगी नहीं, तो इसका जो solution है, वो यह कि आप ग्राफिक्स से related WhatsApp पे, Facebook पे, ग्रूप ढूंडिये, Telegram पे, उन सभी जगा अपनी link share करिये website की, देखे व वहां से आपको 2-4 दिन में बहुत ही अच्छा response मिलने लग जाएगा, हो सकता हैं, 500 दिन आप share ना करो link और तब भी आपको response अच्छा मिले, क्योंकि एकदम realistic जीज है, मेरे साथ हो चुकी है, तो आप इस method को follow करके initial traffic generate कर सकते हैं, मिलते हैं next video में, I hope कि ये video से कुछ ना आपको सीचने को मिला होगा, साथ ही अगर आप इस method को follow करते हो तो online पैसा जरूर आप कमा सकते हो friends, थोड़ा सा confidence के साथ आपको काम करना होगा, देखिए इतना जो content में आपको free में दे रहा हो, digital content ये बहुत जादा unique है और आपको कहीं और नहीं मिलने वाला है, तो channel को भी जादा से जादा लोगों के साथ share करिये, ताकि हर कोई इस चीज का benefit उठा सके, thanks for watching friend